GKS UG 2024 का Embassy Tracker Result आ चुका है अगर आपने अभी तक लिस्ट नहीं देखिए तो चलो हम मिलकर चेक करते हैं लिस्ट चेक करने के लिए आपको Google पर जाकर Study and Code या वेबसाइट को सर्च करना होगा Embassy Tracker Result आ चुका है आप यह फर्स्ट वाले Official Website पर क्लिक कर सकते हैं Official Website पर ही सारे GKS के Notice आते हैं आपको इसी Website पर सारी GKS related information मिल जाएगी यहाँ पर जो यह GKS वाला कॉलम दिया है आपको इस पर क्लिक करना होगा इस पर सबसे पहला ही नोटेस है वो GKS UG Embassy Track का Result और Selected Candidate की लिस्ट दी गई है तो आपको इस पर क्लिक करना होगा आपको ओड़ा नीचे की दरफ स्क्रोल करेंगे तो आपको दू अटेश्मेंट मिलेंगे जो पहला वाला है वो स्लेक्टिद केंड़ीट की लिस्ट है आप वहां से अपना सेल्क्शन चेक पर सकते हैं, ऐसे तो लग тебе एक वाला है है वो सेलीक्टिटेट्छ के किय लिए कुछ नोटेस है है हम उसको भी एंड में चेक करेंगे तो स्टेटनυ कई ग्राइसलेशन जो जो सलेक्ट हो चुका है, unacceptable ग्राइसलेये इंडिया से भी दो एप्लिकेंट स्लेक्ट हुए हैं उनका नाम हम देखते हैं एक है श्रेया एंड सेकिंड वनेस अवस्ती टी डॉट पी सो कांग्रेस एलेशन और बाकी सारी कंटरी की भी नेम दिए गए हैं तो आप इसको चैक कर सकते हैंने के अब उनके बाद इसके का लिए उसको चानेगे अब वीडियो स्टॉप करकर अच्छे से लिस्ट चैक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में ने लिंक दी है तो आप लिंक लॉप जाकर डाहरेक्ट डाउनोड भी कर सकते हैं next we check करेंगे जो selected applicants के लिए एक notice दिया गया है उसपर भी अम नजर भार लेते हैं कि उसपर क्या दिया किया है आप attachment के थरू आप उसको डाउनोड कर सकते हैं कि यहां से मैंने इसको डाउनोड कर लिया है यह notice for second round selected candidates, embassy track, यह notice embassy track के students के लिए है, जो select हो चुके है, third round of selection at each university, अभी embassy track में जो भी select हुआ है, अब उन्हों ने तीन university स्लेक्ट की थी, अब उनकी application, NIIED, universities को भेचेगी, तो इसमें यह detail में दिया गया, इसको पढ़ लेना अच्छे से, and selected candidate को अपनी final choice of university, December 22 के पहले NIIED को बताना होगा, वो आपको email के तुरू बताना होगा, तो यहाँ पर how to submit पर जाकर आप रीट कर लेना, कि आपको email कैसे send करना है, इसको अच्छे से देख लेना, December 22, Friday के पहले आपको बता देना होगा कि आप किस university में जाना चाहते हो, इसके बीच में universities आपका interview भी ले सकती है, phone call interview, video call interview जैसे भी ले universities, तो हो सकता है, तीन universities में से कोई आपको दो select कर ले, एक select कर ले, तो इस पेसिस पर आपको selection, select करने पड़ेगी, इसके बाद अगर topic वगर आपका मिल गया हो, तो उसके लिए भी कुछ related दिया गया है, इसको रीट कर लेना, additional document से भी related कुछ यहां पर दिया गया है, आप इसको खुछ से अच्छे से रीट कर लेना, Graduation Certificate से भी related कुछ यहां पर दिया गया है, तो इसको चैसे रीट कर लेना, so that's it for today's video, congratulations to all the selected applicant, do read this notice very carefully, and to all those applicants इनका किसी करन से नहीं हो पाया selection, don't lose hope, it's okay to fail, लेकिन आपनो ट्राय करते रहना है, अपने dreams के लिए, don't give up on your dreams, believe in yourself, गुद लग्